Noida में पत्रकारों पर हमले रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं। पहले टोटल टीवी के पत्रकार शाहिद सैफी के साथ सालारपुर चौकी में मारपीट की गई। शाहिद सैफी ने बताया कि सिपाही मुकेश उन्हें लेकर पुलिस चौकी गया और पूछने पर चौकी इंचार्ज विनीत सिंह, सिपाही मुकेश, एसआई राजपाल राणा, अमित, देवेंद्र नागर और तीन अन्य पुलिसकर्मियों ने कमरे में बंद कर थर्ड डिग्री का इस्तेमाल किया और करीब 20 मिनट तक जमकर मारपीट की और कनपटी पर रिवॉल्वर लगाकर ठंडा करने की धमकी भी दी। इतना ही नहीं, शाहिद का I card छीन लिया। सूचना के बाद जब शाहिद के परिजन मौके पर पहुंचे तो उनसे भी बदसलूकी की गई और थाने में घंटों बैठाने के बाद मजिस्ट्रेट के यहां पेश किया गया। पुलिस ने इस मामले में कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया है। वहीं दूसरी घटना Noida के सेक्टर 27 में एक निजी चैनल के पत्रकार पर अज्ञात बदमाशों ने हमला बोल दिया। बदमाशों ने कार में बैठे पत्रकार को पहले गाड़ी से खींचने की कोशिश की और जब गाड़ी से नहीं खींच पाए तो तमंचे के बट से हमला कर दिया और रॉड से भी पीटा। हमले के बाद हमलावर मौके से फरार हो गए। वहीं पुलिस ने इस मामले में कार्रवाई करने की बात कही है और जल्द ही हमलावरों को गिरफ्तार करने का दावा कर रही है।
ये ललित मोहन हैं जिन पे ये हमला हुआ है, जो फिलहाल हॉस्पिटल में एडमिट हैं और फिलहाल अंडर ऑब्जर्वेशन है, कम्प्लीटली आउट ऑफ डेंजर है जो डॉक्टर्स ने बताया है। इसमें ललित मोहन जी का कुछ अन्य पत्रकारों के साथ में कुछ समय से विवाद चल रहा था और अभी इनसे बातचीत की गई है। इसमें तहरीर लेकर के मुकदमा दर्ज करके आगे कार्रवाई की जाए।
क्या किसी पे आरोप लगा?
अभी बताएंगे जो तहरीर लेंगे उसके हिसाब से।
पत्रकारों पर लगातार हो रहे हमलों से पुलिस के दावों की पोल खुल गई है और निर्भीक तरीके से काम करने वाले पत्रकारों में असुरक्षा की भावना बैठ रही है। Noida से आकाश गर्ग के साथ bureau report, Punjab Kesari TV.